हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपने चैनल पसल मेनिया बितंकुल में बहुत सारे स्टूडेंस 2022 बेंकिंग एक्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं काफी सारे स्टूडेंस जिनको आई वी पेस में सेलेक्शन नहीं मिल पाया वो भी तैयार हैं आने वाले एक्जाम्स के लिए लेकर दोस्तों आपको पता है कि हर साल दो तीन मैने का समय आपको ऐसा जरूर मिलता है जिसमें जाना कोई एक्जाम्स या नोटिफिकेशन नहीं होते हैं अभी आप देखोगे अप्रैल मैई जून का जो समय है जाना कोई खास एक्जाम्स भी नहीं है जून में आपका आई वी पेस आरार्वी का नोटिफिकेशन आएगा अभी आर्वी आई के नोटिफिकेशन भी आने बाकी है लेकिन तयारी करने का सबसे बहतर समय भी यही दो-ती महीने होते हैं जिन में जाना कोई खास एक्जाम्स देखने को नहीं मिलते हैं और जिन भी स्टूडेंस ने यह समय को यूटिलाइज कर लिया तो वो तयारी आपके पूरे साल के एक्जाम्स में काम आएगी तो एक बार नोटिफिकेशन और एक्जाम्स आने सुरू हो गए ना तो एक्जाम्स के बीच में बहुंच जाना दिनों का आपको गैफ नहीं मिलेगा ये भी नहींगा कि एक एक महिने में 3-3-4 एक्जाम्स भी आपको देखने को मिलेंगे जब इतना कम गैफ मिलता है ना तो उसमें तयारी नहीं हो पाती है वो समय रहता है practice का दोस्तों आपको भी पता है कि notification तो काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं banking exams में लेकिन vacancies उतनी बहतर देखने को नहीं मिल रही है और competition भी कितना जाना tough होता जा रहा है तो यह important नहीं है कि exams के साथ आपकी तयारी कैसी चल रही है यह important है कि exam के पहले आपकी कित कितनी तयारी है तो अभी आपको पता है कि RBA assistant का notification भी आना है तो कितनी high cutoff उसमें आपको देखने को मिलती है और notification आना ही आना है तो उस तनी high cutoff में अगर आपको exam clear करना है तो कहीं न कहीं आपको पहले से तयारी शुरूर करने पड़ेगी इसलिए description और comment box में आपको RBA assistant का free mock test मिल जाएगा ओले बोड का mock test है तो आपको बता है कि level कितना सांदार रहता है ओले बोड का तो उस free mock test को आप जरूर attempt करने और comment में भी जरूर बताएं कि ओले बोड के RBA assistant के free mock test में आपको कितना score और percentile आया है और कोई भी doubt है आप comment में पूर सकते हैं मिलते हैं फिनेस वीडियो में जब तक के लिए धन्नबाद